बहुत ही सिंपल सी टर्म है और छोटी सी टर्म है अंगुलर वेलोसिटी बहुत ही बेसिक टर्म इसको फिजिक्स की मानना जाता है and yet it is really very very important to understand it's a physical significance my point is अंगुलर वेलोसिटी क्या है सभी को पता है it is just like linear velocity बस हम इसको एक circular motion या अंगुलर फॉर्म में इसको measure कर रहे है angular velocity का formula क्या है सभी को पता है angular velocity की direction क्या है वो भी सभी को पता है कि along the axis of rotation is the direction of the angular velocity but point यहां पे यह है कि why that axis is taken body तो ऐसे घूम रही है तो axis का क्या रोल है उसमें have you ever thought about it कभी आपने उसके उपर have you given it a second thought कभी भी सोचा आपने इस चीज के बारे में कि angular velocity देखो simple सा फंडा है एक डिस्क लो या एक प्लेट लो उसको ऐसे गोल-गोल घूमाओ horizontal direction में देखो जैसे में अपनी finger घूमा रहा हूँ तो मेरी finger कैसे घूम रही है ऐसे घूम रही है अपनी finger घूमाओ चलो बैठे बैठे मापे ऐसे घूम रही है तो angular velocity भी कुछ इस तरीके से आनी चाहिए ना कैसे justify करोगे आपकी यह आप जो है इस axis के longest की direction बता रहे हो एक example आपके सामने है अगर मैं बात करूँ tangential velocity और आपको पता है मान लो एक particle जो है यहाँ पे एक body है और वो एक circular motion कर रही है तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि यहाँ पे मुझे बताओ velocity कितनी है linear velocity तो आप बोलोगे tangent बना दो जी यहाँ पे सही बात है फिर मैं बोचता ह नहीं पर बताओ कितनी linear velocity होगी तो है जाप बोलोगे यहाँ पे tangent बना दो इसे बहुझा बना दी सही ही बात है फिर यहाँ पे कितनी होगी उसकी भी tangent बना दो और बैल्कूल सही से क्यों depict की जाती है अगेन देख लो यहां पर आपकी body ऐसे यह motion कर रही है दिख रहा है ना आपको यह direction of motion है आपका जो इस तरीके से किया जा रहा है इंटी clockwise एंटी clockwise motion चल रहा है यहां पर और इस एंटी clockwise motion की जो angular velocity है वो समझ में आती है formula के हिसाब से 2 आपको पॉइंट आ रहा है जो एरो बनाया है यह ऐसे क्यों बनाया है कुछ इसको एड़ेस्ट हम अलॉंग रोटेशन नहीं कर सकते थे ऐसे ऐसे अगर रोटेट कर रही है डिस्क तो हमने इसको ऐसे क्यों बनाया कुछ ऐसे बनाते कि जैसे हमारा यह justify हो रहा है टेंजेंशल वलॉसिटी यहां पर उसकी सेंस बन रही है explanation की तो ऐसी ही सेंस यहां पर बनती आंगुलर वलॉसिटी की आपको पॉइंट आ रहा समझने मैं किस चीज़ पर stress कर रहा हूं एक tangential velocity है यह आपके सामने इसकी sense बनती है कैसे बनती है इस point पर tangential velocity या linear velocity बताओ tangent बना दो बई यहाँ पर tangent बना दो यहाँ पर बना दो यह सारी इसकी linear velocities है उस point के उपर along the tangent बनेगी this perfectly makes sense but how come this makes sense जो चीज ऐसे rotate कर रही है उसकी direction आपने ऐसे कैसे ले ली वो ही मेन मुद्दा है आंका थोड़ा सोचो इसके बारे में चलो थोड़ा सा टाइम और देता हूँ आप वीडियो को पॉज करो और इसके बारे में सोचो ध्यान से सोचो क्या हो सकता है इसका अंसर चलो सोच लिया आपने अच्छा अब मेरे को एक बात बताओ जब आपकी बॉड़ी ऐसे रोटेट कर रही है horizontal direction में जैसे आपके साम नहीं है ये diagram जो ऐसे रोटेट कर रही है मैं इस पर कुछ particles लेता हूँ इस पर कुछ particles लिये मैंने इसको नाम दिया A इसको नाम दिया B इसको नाम दिया C इसको नाम दिया D और इसको नाम दिया E बात आई समझ में अब अगर मैं बात करूँ क्या ये सभी के सभी एक circular motion कर रहे हैं बिल्कुल कर रहे हैं क्या इन सभी के पास angular velocity है बिल्कुल है इनके पास angular velocity है इन सब के पास A के पास है B के पास है C के पास है D के पास है और E के पास है इन सभी के पास angular velocity है अब point यहां पे यह है कि मुझे कुछ इस तरीके से direction बतानी है angular velocity की सभी के लिए common आए क्योंकि सभी की angular velocity क्या है सेम है क्योंकि जब आप answer देते हो angular velocity का उसकी एक single value देते हो अगर आप उसकी एक single value दे रहे हो इसका मतलब पूरी की पूरी जो body है या सारे के सारी जो particles है इन सब की angular velocity सेम है पर इनकी locations अलग लग है इनकी क्या है locations अलग लग है अच्छा अगर मैं tangential की बात करता that is equal to v is equal to r omega तो यहाँ पे r decide करता है जहाँ पे r कम होगा वहाँ पे v कम हो जाएगा जहाँ पे r जादा होगा वहाँ पे v जादा हो जाएगा पर यह चीज तो constant रहती है हमेशा तो again फिर से मैं point explain कर रहा हूँ यहाँ पे मैंने यह अलग अलग जो यहाँ पे points लिये हैं इन सब की angular velocity same है value same है पर अगर मैं direction की बात करूँ यह एक particular time पे सब अलग अलग directions में जा रहे हैं यह इधर को जा रहे है यह इधर को जा रहे है यह इधर को जा रहे है और यह इधर को जा रहे है तो अब मैं क्या करूँ किस तरीके से angular velocity की direction बताऊं ताकि वो सभी के लिए common आए सभी के लि और angular velocity constant चीज़ है एक घूमती हुई body का वो characteristic होता है तो हमने सोचा सोचा सोचते गए सोचते गए हमने थोड़ा और दिमाग लगाया हमने देखा कि अगर मैं इस एक ही बात करूँ तो इसका perpendicular कहां पे होगा ऐसे होगा, B का perpendicular कहां पे होगा, C का perpendicular कहां पे होगा, ऐसे D का ऐसे और E का perpendicular ऐसे, that means जो इनका plane of rotation है उसके जो perpendicular direction है वो इन सभी particles के common है इन सभी particles के, अब इसको आप एक disk भी मान सकते हो इसको आप एक single particle भी मान सकते हो जिसकी अलग-लग positions बताई है दोनों ही ways में मैं इस चीज को समझा रहा हूं तो फिर से मैं बोल रहा हूं इन सभी के सभी particles के लिए एक ही common direction बचती है that is the perpendicular to the plane of rotation अगर मैं A, B, C, D, E सभी का perpendicular बनाऊं तो सभी का perpendicular कैसा आएगा same आएगा and that will be like this hence हमने decide किया कि हम angular velocity की जो direction है वो along the axis of rotation ही रखेंगे ताकि वो सभी के लिए same आजाए हमने एक compromise reach किया क्योंकि A कहता है मैं तो जी इदर को घूम रहा हूं B कह रहा है मैं इदर को जा रहा हूं C उदर को D इदर को E इदर को तो सभ के लिए common चीज क्या निकली along the axis of rotation तो अब हम decide कैसे करेंगे कि हमारा जो axis है वो उपर की तरफ direction बताएगा या नीचे की तरफ बताएगा तो उसके लिए फिर हमने एक rule बनाया यह देखो ध्यान से right hand rule आप अपनी fingers को curl करोगे along the direction of rotation जैसे आप diagram को देखे अपनी fingers को जरा curl करो इधर को आ रही है तो thumb आप सभी का उपर को जाएगा तो अगर आपकी body ऐसे rotate कर रही है जैसे इस condition में आपको बताया गया है like this ठीक है यह कैसी है condition आपकी that is your anti clockwise तो इसमें आपका जो है angular velocity की direction upward होगी और अगर यह clockwise होता तो यह downward हो जाती तो point is like this तो अगर आपका actually में basically आप fingers को curl करोगे along the direction of rotation of the motion तो जो thumb है आपका that will gives the direction of the angular velocity vector तो हमने सीखा क्या हमने यह सीखा कि जैसे tangential velocity को explain करते हुए एक sense बनती है कि इस point पे tangential velocity क्या है इस पे क्या है इस पे क्या है tangent बना दो बात बन गई पर मुझे angular velocity की direction बताने में दिक्कत है आ रही थी हर point पे जो direction है उसके motion की वो लग लग है तो हमें हर particle की अलग angular velocity दो बता नहीं सकता कि भाई वो उदर को rotate कर रहा है वो उदर को कर रहा है वो उदर को कर रहा है तो हमने common conclusion पे reach किया क्योंकि angular velocity के single same value होती है और हमने common direction देनी थी और एक plane of rotation के एक ही common direction होती है उसमें जितने भी सभी particles है उनके लिए that is the perpendicular direction hence the direction of angular velocity is calculated like this और इसमें हम अपना right hand rule यूज करते हैं curl करते हैं fingers को along the direction of rotation of the particle or the body और जो हमारा thumb होता है that gives the direction of the angular velocity fine तो I hope आपको इस समझ में आया है and just let me know in the comment section कोई ऐसा देखो छोटे-छोटे topics हैं पर बहुत important है इनको समझना और यह चीज़ निगलेक्ट करते हैं सभी बच्चे normally पढ़ते हुए angular velocity वह ऐसे समझेंगे तो बहुत ही छोटी सी चीज अच्छा यह 2PYT formula है direction ऐसे होती पर क्यूं होती है उसके उपर बहुत कम बच्चे है that ponder over की नहीं यार ऐसे क्यूं हो रहा है तो ठीक है फिर अगर कोई और topic है तो आप मुझे बताओ चाड़ बॉक्स में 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 तापिक सरल फॉर यू छोटा भी concept हो सकता है बड़ा भी हो सकता है जही और नीट एक्जाम में आपके बहुत काम आने वाले topics physics के किसी भी exam में आपके काम हेंगे topics ठीक है तो चलो फिर stay safe keep revising I'll see you in the next video thank you